हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं यानी पार्ट थ्री general knowledge का। अगर पार्ट वन पार्ट टू नहीं देखें तो कृपया वीडियो के प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिएगा। और चलिए इस वीडियो को ज़्यादा समय न ले हुए इस वीडियो को चालू करते हैं। देख लीजिए पहला क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से समझिएगा। ये वन लीनियर क्वेश्चन आंसर है, यानी सिर्फ क्वेश्चन करूंगा और आंसर मतलब बताऊंगा। क्वेश्चन तो दिया गया है बोर्ड पर, आंसर बताना है। अगर आप सेट मारते हैं तो ठीक है, और नहीं तो यहाँ आंसर दे लीजिए। आप इसका कहिएगा सर कि पूरा डिटेल से बताइए, तो इसके लिए अलग से वीडियो मैं लाऊंगा। चलिए देख लीजिए फिलहाल चलिए पहला क्वेश्चन देख लीजिए, ध्यान से समझिएगा। क्या कहता है कि राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप संविधान सभा के द्वारा, कह रहा है कि संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया था। कहे का मतलब है कि हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज था संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया था, तो इसका मेन आंसर जो हो जाएगा 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। क्या हो जाएगा, ध्यान से देख लीजिएगा, 22 जुलाई है और उन्नीस सौ सैंतालीस हो गया, नाइनटीन हंड्रेड फोर्टी सेवन, इस फोर्टी सेवन है। ध्यान से समझिएगा, यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए क्या कहता है। क्या कहता है कि कालिदास किसके शासनकाल में यानी और क्या है काल में आए थे। कहने का मतलब है कि कालिदास किसके शासनकाल में आए थे, तो यह चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आए थे। किसके शासनकाल में आए थे, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। यहाँ मैं लिख देता हूँ चंद्रगुप्त द्वितीय, मैं द्वितीय ऐसे लिख देता हूँ, इसका इधर है, इसका इधर है, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, अच्छे से समझिएगा। वन लीनियर है, इसका मेन टॉपिक भी मैं लाऊंगा बहुत जल्द ही। फिलहाल अभी पॉलिटेक्निक का तैयारी चल रहा है, यानी पॉलिटेक्निक का बैच मतलब मिलने वाला है, अब कब मिलेगा मैं बता दूंगा, ठीक है। अगला संडे तक आपको मिल जाएगा। अगला देख लीजिएगा, ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान को कहा जाता है या इसे क्या कहते हैं। ऑस्ट्रेलिया के में जो घास होता है उसके मैदान जो रहता है फील्ड, उसको क्या कहते हैं, इसको हम डाउन्स कहते हैं। क्या कहते हैं, डाउन्स। ध्यान से समझिएगा, डाउन्स कहते हैं। क्या कहते हैं, डाउन्स। अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री का सचिवालय किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो हम लोग जानते हैं कि प्रधानमंत्री का सचिवालय गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाना चाहिए, तो इसका करेक्ट आंसर गृह और मंत्रालय अपना लिख लीजिएगा, गृह मंत्रालय, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर रहा है कि नीति के निर्देशक सिद्धांत किस संविधान के द्वारा लिया गया है। यानी हमारे जो नीति के निर्देशक सिद्धांत जो हमारे किस मतलब जो सिद्धांत है किस संविधान के द्वारा लिया गया है, कहे का मतलब है। तो इसका मेन आंसर जो हो गया आयरलैंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आयर, ध्यान से समझिएगा, आयरलैंड।
क्या हो जाएगा? आयरलैंड हो जाएगा। ये लीजिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि इंग्लिश चैनल को पार करने वाला पहला भारतीय था या पार करने वाला भारतीय था।
देख दो है।
इस तरह के क्वेश्चन रहेगा कि इंग्लिश चैनल को पार करने वाला पहला भारतीय कौन सा था। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा मिहिर सेन। कोची? मिहिर और सेन था। क्या था? मिहिर सेन था। अगला क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा, इसी प्रकार से रहेगा कि भारत का राष्ट्रीय कैलेंडर का प्रथम माह कौन सा है। ये बहुत बार बार क्वेश्चन पूछता है। राष्ट्रीय कैलेंडर का प्रथम माह जो है चैत होता है। क्या होता है? ध्यान से समझिएगा, चैत होता है।
देख लीजिए, ठीक है।
अगला क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा, कहता है कि राष्ट्रपति ये किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है, यानी हमारे जो राष्ट्रपति हैं किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है, अर्थात नहीं कर सकता है, सॉरी नहीं कर सकता है, तो यह राज्य सूची हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राज्य सूची हो जाएगा। ध्यान से समझिएगा कि हमारे राष्ट्रपति है जो राज्य सूची के विषय पर अध्यादेश जारी नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आधा झुके हुए राष्ट्रीय ध्वज का अर्थ है, यानी हमारा जब आधा झुके हुए राष्ट्रीय ध्वज रहता है तो उसका क्या अर्थ होता है? तो राष्ट्रीय शोक होता है। क्या होता है? राष्ट्रीय शोक हो जाएगा। ध्यान से समझिएगा। तो ये हो गया। तो चलते हैं अब अगले क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से समझिएगा। कहता है कि किस वर्ष गांधी जी ने दांडी यात्रा की थी, यानी दांडी मार्च का स्थापना कब हुआ था, इस प्रकार से भी पूछ सकता है, या फिर किस वर्ष गांधी जी ने दांडी यात्रा की थी। तो आप लोग नहीं जानते हैं तो ठीक है, जानते हैं तो अच्छी बात है। तो यह 1930 ईस्वी में किए थे। कितना ईस्वी में? 1930 ईस्वी में दांडी यात्रा गांधी जी ने कर लिए थे। अगला क्वेश्चन है, ये सब जितने भी मैं क्वेश्चन कराने वाला हूँ समझिए कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, फालतू क्वेश्चन मैं नहीं कराने वाला हूँ। तो देखिए अगला क्वेश्चन है कि तेंदू पत्तियों का प्रयोग किस किसके लिए किया जाता है या इसका मतलब उपयोग किस लिए किया जाता है। सीधे इसी पर मतलब पूछेगा कि तेंदू पत्तियों का उपयोग किया जाता है तो किस लिए, तो यह बीड़ी बनाने के लिए किया जाता है। किस लिए किया जाता है, ध्यान से समझिएगा, तो बीड़ी बनाने के लिए, बीड़ी बनाने के लिए किया जाता है। इस प्रकार से क्वेश्चन सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा कि कहता है कि एलोरा के मंदिर का निर्माण किसने किया था या किस राजाओं ने किया था, इस प्रकार से पूछ देगा। तो एलोरा के मंदिर का निर्माण जो किया था राष्ट्रकूटों ने किया था। किसने किया था? तो राष्ट्रकूट ने किया था। ध्यान से समझिएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। तो अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। अगला है अष्टांग मार्ग का प्रतिपादन किया था या अष्टांगी मार्ग की स्थापना मतलब की थी, इस तरह के क्वेश्चन रहेगा। तो आप लोग जानते हैं यह गौतम बुद्ध ने किया था। किसने किया था? ध्यान से समझिएगा, गौतम बुद्ध ने। ध्यान से समझिएगा ये गौतम बुद्ध ने है। यहाँ पर ही लाइट से लगता है नहीं जनाई दे रहा है, इसलिए वहाँ लिख दिया हूँ। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा कि राजतरंगिणी किसके द्वारा लिखी गई या किसने लिखी, जिसमें कश्मीर के बारे में या कश्मीर के राजाओं के बारे में बताया गया है, यानी राजाओं के बारे में बताया गया है। इस तरह का क्वेश्चन रहेगा। तो याद रखिए कि राजतरंगिणी जो लिखा है कल्हण ने लिखा है। किसने लिखा है? तो इसका आंसर जो हो जाएगा, ध्यान से समझिएगा, कल्हण ने हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कल्हण। अगला क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा क्या होता है। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, किसी न किसी एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे जा रहे हैं। तो देख लीजिए, पानीपत का प्रथम संग्राम यानी युद्ध बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच यानी सन कितना ईस्वी में हुआ था। तो ये भी क्वेश्चन यहाँ से पूछ देगा कि पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी, किसके बीच हुई थी। तो यानी हम जानते हैं कि यहाँ तो दे दिया कि बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुई थी, लेकिन 1526 ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? 1526 ईस्वी में। ध्यान से समझ लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है कि थॉमस कप से कौन सा खेल संबंधित है, इस प्रकार से क्वेश्चन रहेगा। तो यह क्या हो जाएगा? बैडमिंटन। क्या हो जाएगा? बैडमिंटन हो जाएगा। ध्यान से समझिएगा, थॉमस कप बैडमिंटन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन जो रहेगा वो भी इम्पोर्टेंट है, नर्मदा तथा ताप्ती, देख लीजिएगा ध्यान से अगर नहीं दिखाई दे रहा था, नर्मदा तथा ताप्ती नदियों के बीच कौन सी पर्वत श्रृंखला स्थित है? इस तरह के क्वेश्चन रहेगा। नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच कौन सी पर्वत श्रृंखला स्थित है? तो हम जानते हैं कि यह जो है सतपुड़ा है। क्या? सतपुड़ा, सतपुड़ा पर्वत है, श्रृंखला है जो नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच स्थित है। अगला क्वेश्चन है, ध्यान से समझ लीजिए, देख लीजिए कि किस प्रकार की मिट्टी में पानी की अधिकतम मात्रा यानी धारण करने की क्षमता होती है। इसको मतलब है ज़्यादा पानी सोखने की क्षमता होती है। तो आप लोग जानते हैं तो नहीं तो देख लीजिए, इसका आंसर हो जाएगा काली। क्या हो जाएगा? काली। काली क्या? मिट्टी। ध्यान से समझ लीजिए।
तो वीडियो।
आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इसी प्रकार के क्वेश्चन और आगे लाते रहेंगे, क्योंकि जो भी मैं क्वेश्चन लाऊंगा सिर्फ एग्जाम में जो पूछे गए हैं या जो पूछने वाले हैं उस टाइप के क्वेश्चन मैं बताऊंगा। ठीक है, तो चलते हैं अगले क्लास में मिलेंगे, तब तक की thank you.